सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India Anganwadi news channel की आज सुबह सात बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, जैसा कि आप सब देख पा रहे हैं, ये सब सामग्री आंगनबाड़ी बहन को ग्राम प्रधान के द्वारा रिसीव कराई गई है। इनमें बहुत सी सामग्री है और ये सब मटेरियल एचसीएम से जुड़ा हुआ है, यानी हार्ड कुक्ड मील से जुड़ा हुआ है। आंगनबाड़ी केंद्रों पर तीन से छह वर्ष के बच्चों को गर्म पका भोजन खिलाने के लिए जो भी बर्तन सामग्री में चाहिए वो सब बर्तन उनको दिए गए हैं और साथ ही साथ उसका पूरा बिल बाउचर भी दिया गया। अभी हम आपको दिखाएंगे कितना कितना मात्रा में क्या-क्या सामान उनको रिसीव हुआ, ताकि आप सब बहनों को भी जब वहां पर मिले तो आपको भी अंदाजा लग जाए कि आपको किस कैटेगरी का सामान दे रहे हैं, कहीं उसमें कटौती तो नहीं हो रही। अब इसमें देखिए बहन ने लिखा है, भैया जी नमस्ते, ये बर्तन प्राप्त किए हैं, प्रधान ने जो है प्राप्त करवाया है। आंगनबाड़ी उमा श्रीवास्तव, ब्लॉक बिहटा, जिला सीतापुर। तो सीतापुर से आती हैं उमा श्रीवास्तव बहन और ये पूरा लिस्ट भी है उनको जितना उन्होंने सामान अपना प्राप्त किया है। पहले हम आपको कुछ तस्वीरें दिखा देते हैं जो कि उनको प्राप्त कराए गए सामग्री से रिलेटेड है, ताकि आप फोटो में भी बखूबी चीजों को देख पाएं और बाकी लिखित रूप में तो हम आपको दिखाएंगे ही कि इतना इतना सब उनको मिला। तो यहां पर जो है एक कड़ाही और एक जो है यहाँ पर भगोना, साथ ही साथ यहाँ पर आप देख रहे हैं थाली है और कटोरी है, ग्लास है और कुकर दिखाई दे रहा है। ऐसे बहुत सी चीजें हैं, तवा है, बेलन है, चौकी बड़ी अच्छी नजर आ रही है, पत्थर की है, बेलन भी अच्छा नजर आ रहा है। ऐसे बहुत सी चीजें, चम्मच भी हैं, तो बहुत कुछ दिखाई दे रहा। तो हम आपको दिखाते हैं सीधा वो लिस्ट जो आंगनबाड़ी केंद्र पर इनको दी गई है, प्राप्त कराई गई, इतना सामान उनको मिला है। आइए देखते हैं। लिखा गया है, थाली की बात करें तो 40 थाली दी गई हैं, 40 गिलास दी गई हैं और कटोरी भी 40 दी गई हैं, चम्मच भी 40 दिए गए हैं, भगोना एक, एक दिया गया है और कढ़ाई भी एक दी गई है, कुकर एक दिया गया है, चाकू एक दी गई है और जो तवा है वो एक दिया गया है, बेलन एक दिया गया है, चौकी भी एक दी गई है, चिमटा भी एक दिया गया है और करछुल की बात करें तो वो भी एक दिया गया। तेरह चीजें आप देख रहे हैं वो बहनों को दी गई हैं। अब तेरह चीजों में कई चीजें जो 40 पीस के हिसाब से भी हैं और वैसे भी हैं। अब हो सकता है ये 40-40 मात्रा में जो है आपको देखने को ना मिले, या ये जो मटेरियल आप देख रहे हैं इनसे रिलेटेड उनके ही केंद्र वहां पर अगर मान लो एक दो सेंटर हो अगर, या मान लो मान लो आसपास, तो हो सकता है इकट्ठा खाना उनके गांव गांव के बाकी सेंटर का भी बन जाए। इसीलिए जो थाली है, ग्लास, कटोरी, चम्मच वो सब है रिसीव करा दी गई। या इनके पास डबल केंद्र का चार्ज हो तो ज़्यादा मिल गया, क्योंकि अक्सर आपने देखा है बहुत सी जगह जो बहनों को बर्तन मिले हैं उनमें जो बच्चों के खाने वाले जो बर्तन हैं सिर्फ वही मिले हैं, तो वहां पर 25-25 थाली, कटोरी, ग्लास, चम्मच इस टाइप से मिला। लेकिन यहां पर जो आप देख रहे हैं इसमें दोनों चीजें शामिल हैं, यानी सेंटर पर खाना बनाने का जो काम होगा वो उनके वहीं होगा, प्राथमिक विद्यालय में नहीं बनेगा। वहां पर उनको ये कढ़ाई, कुकर, ये बेलन वेलन सब दिया जा रहा। ये चीजें हैं, तो इनमें डिफरेंस समझ लेना कि अगर आप प्राथमिक विद्यालय में हैं तो, तो वहीं बनेगा, फिर भगोना और ये कलछुली और ये चिमटा, ये सब बेलन चौकी, कढ़ाई, कुकर, ये सब नहीं जरूरत पड़ेगा। तो खाली आपको थाली, गिलास, कटोरी, चम्मच ये मिलेगा। और उसमें कई जगह 24-25 बस इसी मात्रा में मिली हैं चीजें, लेकिन यहां पर 40-40 पीस आप देख रहे हैं रिसीव कराई गई हैं। तो हो सकता है दो दो सेंटर का मिक्स में बच्चा बैठ करके खाए तो ये दी गई हो। उन्होंने लिखा है उमा श्रीवास्तव, बाकी अपना सब दिया है। और 8 फरवरी को कल ही बहन को ये रिसीव कराया गया और जिसका उन्होंने फोटो भी भेजा है और नीचे लिख भी दिया। अब देखो संभल जिले की बात करें तो यहां पर जो है बहजोई परियोजना ब्लॉक पड़ता है, तो बहजोई ब्लॉक में भी बहनों को सामान रिसीव कराया गया है। आइए आपको दिखाते हैं, कुछ तस्वीरें हमारे पास आई हैं। लिखा है कि यहां पर जो है प्रधान द्वारा दिया गया है बर्तन बच्चों के लिए, लेकिन ये बहन कौन है ना नाम बताया है ना कुछ बताया है। अब इतना बस फोटो उन्होंने भेजा है और चार ये लगभग फोटो हैं, थाली, ग्लास, कटोरी, चम्मच, प्लेट, यही बस इतना समझ लीजिएगा देख, देखने को मिल रहा है। तो आगे चलते हैं। बाकी रेशमा बहन हैं, रामपुर से आती हैं। अगर हम इनकी जानकारी की बात करें, उन्होंने कुछ फोटो भेजी हैं जिनमें कुछ किताबें नजर आ रही हैं, यानी ये किताबें बहन को वहां पर रिसीव कराई गई हैं। आप देख सकते हैं चहक है और भी इसमें कई पुस्तिकाएं हैं, एनबीटी वाली हैं, प्री प्राइमरी से रिलेटेड, और साथ ही साथ जो है यहाँ पर और भी कुछ चीज़ें दिखाई दे रही हैं। तो इसमें नीचे लिखा है भैया जी ये बाल वाटिका के लिए बच्चों को पढ़ाने के लिए रामपुर जिला और तहसील शाहाबाद ग्राम मोहम्मद वगैरह नगर रेशमा जो है शायद लिखा गया है, भाई बोल रही हूँ, और ये न्यूज़ पर दिखाएं इस तरह से उन्होंने लिखा, तो ये उनके वहां पर उनको रिसीव कराया गया। अब ये रेशमा बहन ने रामपुर से हैं, उन्होंने एक ये फोटो और ऑल इंडिया को ये भेजी है जो कि आप देख पा रहे हैं। रजनीश जी हैं उन्नाव से। बात करें अगर हम इनके वहां से, इन्होंने भी एक जानकारी भेजी कि सैम मैम पहचान और प्रबंधन के कदम से रिलेटेड यहाँ पर उन्होंने स्क्रीनशॉट भेजा है, लिखा है आंगनबाड़ी कार्यकर्ती उन्नाव जिले के बिछिया ब्लॉक से यह चार्ट मिला है, भैया जी तीन रुपये लिए गए हैं और यहाँ पर चार्ट क्या यहाँ तीन सौ रुपये का मिलता है, यानी पहले ऊपर उन्होंने लिख दिया है केवल तीन रुपये, बाद में लिखा है तीन सौ रुपये, तो शायद चार्ट जो है दिए गए लेकिन तीन सौ रुपये लिए गए, ऐसा उन्होंने कहा। ऑल इंडिया इसकी पुष्टि नहीं करता, पैसे देने का या इस तरह का कोई बिल वाउचर या रिसीविंग टाइप से उन्होंने तो भेजा नहीं है, अगर अवैध रूप से लिए गए तो गलत है। बाकी अगर ऊपर से आया है तो ये तीन तीन सौ रुपये में बहनों को दिया गया। क्या इस चीज़ का पैसा बहनों को आया? कुछ बहनों ने हाल फिलहाल में कहा था कि उनके वहां ये बैनर वैनर के लिए पैसे 300 आए हैं, ऐसा बहनों के वहां से जिक्र मिला था, तो संभवतः हो सकता है पैसे 300 के मद में पहुंच गए हों। अब वो कौन से अकाउंट में गए हैं, मानदेय वाले में जाएंगे या अन्य भी जो दो तरह के अकाउंट हैं उनमें जाएंगे, किसमें जाएंगे ये जानकारी नहीं है। अगर बहनों आप में से किसी के आए हों, किसमें आए, कौन से खाते में, तो ऑल इंडिया को कमेंट में अवगत करा देना। हम अगले वीडियो किसी में जो है इन चीजों को भी शामिल कर लेंगे ताकि बहनों आप सब तक इससे रिलेटेड भी जानकारी चली जाए। सैम मैम पहचान और प्रबंधन के कदम से रिलेटेड ये बैनर बहनों को दिए गए हैं, तीन सौ रुपये उनके वहां पर जमा कराए गए हैं। साथ ही टीना गौतम है, उन्होंने एक ये मैसेज लिखा है कि भैया जी यूपी से आंगनबाड़ी टीना रानी और सहारनपुर से हूं। उन्होंने कहा है कि अपने चैनल पर मुख्य सेविका की नियुक्ति से संबंधित खबर भी बताया करो, क्योंकि हमने यह टेस्ट दिया था लेकिन उसका कब रिजल्ट आएगा कुछ पता नहीं चल रहा। तो सुपरवाइजर भर्ती को लेकर के मैंने बताया था कि अभी उससे जुड़ी कोई जानकारियां लिखित तौर पर विभाग से नहीं आ रही हैं, किसी भी जनपद में नहीं आ रही हैं, तो जैसे ही कहीं से आएंगी तो हम खबरों में बताएंगे। आप सबको बस अपने खबरों में बने रहना है और जब भी जानकारी आए उनको समय पर देख लेना है। राजनाथ जी हैं सीतापुर से, उन्होंने अपने वहां से एक ये मामला भेजा है। बाल विकास परियोजना अधिकारी मछेरटा सीतापुर को एक लेटर लिखा गया, समूह की अध्यक्ष को बदलने के संबंध में यह प्रार्थना पत्र उन्होंने दिया है। दरअसल उन्होंने लिखा कि निवेदन करना है कि लाभ जो है लक्ष्मी स्वयं सहायता समूह की अध्यक्ष पुष्पा भार्गव ने पिछले माह दिसंबर का राशन 22 दिसंबर को जो है या 2 दिसंबर जो भी लिखा हो डेट में जो एडिटिंग टाइप से है उसको उठाया था। वह राशन अब 24 जनवरी को जहां पर जो है कुछ लिखा गया है दिया है और उसमें से 20 पैकेट राशन जो है कम दिया गया और कहा है कि मैं जो है बनाऊंगी गुप्ता से, या पता नहीं क्या लिखा है, मैं गुप्ता से अगले माह दिला दूंगी, या कोई होंगे व्यक्ति उनकी बात कही जा रही है, लिखावट में थोड़ा दिक्कत है, साफ नहीं लिखा है, तो यहाँ पर किसी अच्छे से लिखवा लेना था अगर आवेदन देना था, क्योंकि अगर हमें पढ़ने में दिक्कत है तो जाहिर सी बात है जिसको आप देने जा रही हैं उनको भी दिक्कत होगी, तो दिक्कत होगी तो फिर यही दिक्कतें फिर समाधान नहीं हो पाते। लिखा है राशन छह पैकेट जो है ले गई थी, इस माह जनवरी में 19 जनवरी को राशन मिलना था लेकिन अभी तक राशन नहीं मिला। लोग बार बार फोन करके परेशान करते हैं, आंगनबाड़ी को राशन मिल गया है, आप जो है क्यों नहीं जो है मिला, इस तरह से चीजें हैं। तो कुल मिलाकर के उन्होंने कहा है आ, तो अगर इस तरह की दिक्कत है तो पहली बात विभागीय लोगों को ध्यान देना चाहिए। अगर दिसंबर में राशन आ गया, समूह के पास आ गया, समूह फिर कैसे जो है रखे रहेगा अपने पास, जबकि वितरण के जो ऑर्डर होते हैं वो वहाँ से जाता है परियोजना से, दो तीन दिन में वितरण हो जाने चाहिए। तो क्या सुपरवाइजरें ये ध्यान नहीं देती हैं, ये सुनिश्चित नहीं करती हैं कि राशन वहाँ से अगर गया है परियोजना से, अगर समूह लेकर के गया है तो वो कार्यकर्ता को रिसीव हुआ कि नहीं हुआ, वितरण हुआ कि नहीं हुआ, रिपोर्ट तो कार्यकर्ता देती है ना। तो जब रिपोर्ट नहीं जाती तो जिम्मेदारी फिर सुपरवाइजरों की भी है कि वो ये सुनिश्चित करें कि वितरण क्यों नहीं हुआ जब परियोजना से चीजें गई हैं। तो कहीं ना कहीं लापरवाहियाँ हो रही हैं, तो ऐसे मामलों में संज्ञान लिया जाए और अगर समूह दिक्कत कर रहे हैं, मानक के विपरीत कार्य कर रहे हैं, तो फिर उनको बदला जाए, जो कि प्रार्थनी ने मांग को उठाया है। क्योंकि समूह का काम है राशन जो है ला करके आंगनबाड़ी सेंटर पर कार्यकर्ता को रिसीव करवा देना, बाकी वो वितरण में सहयोग कर सकती हैं, ना कि वितरण को लेकर के वो स्वयं से सारे डिसीजन ले सकती हैं या अपने पास महीनों महीने रख करके जो है बैठी रह सकती हैं। ये चीजें उनके अधिकार क्षेत्र में नहीं है, रिसीव कराना बस उनकी जिम्मेदारी है। अगर इस बारे में जानकारी नहीं है तो जानकारी बहनों जुटाओ। ऑल इंडिया बहुत पहले से चीजें बता रखा है। अब आपको यही सलाह है कि आप अगर विभाग के लोग नहीं सुन रहे तो सीधा डीएम कार्यालय जाओ और एक प्रार्थना पत्र लिखो, शिकायत करो, फलानी फलानी ये समस्याएँ हैं, परियोजना में भी ध्यान नहीं दिया जा रहा है, ऐसे ही चीजें हो रही, लाभार्थी हमें परेशान कर रहे हैं। इस तरह से आप अपनी समस्या वहाँ पर दे सकती हैं यदि विभागीय लोग आपकी समस्या का निराकरण करने में सक्षम नजर नहीं आ रहे हैं। बात करें अगर हम अगली जानकारी की तो दो यहाँ पर लिखा है पेज नंबर दो पर दैनिक जागरण में 8 फरवरी को कल एक ये खबर प्रकाशित है कि 4127 आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को मिलेगा आयुष्मान कार्ड का लाभ। अभी हाल ही में जो आयुष्मान कार्ड को लेकर के आंगनबाड़ी बहनों के लिए सरकार ने घोषणा की थी, उसी से रिलेटेड कुछ बातें यहाँ पर हैं। आइए देखते हैं भाई आर्टिकलों में क्या बातें निकल के आने लग गई हैं। बहुत सी बहनों के सवाल थे, क्या इसका लाभ जो है केवल कार्यकर्ता को मिलेगा या उनकी पूरी फैमिली को मिलेगा, ऐसे तमाम सवाल थे। तो देखते हैं भाई अखबारों में अभी क्या आया। अभी कोई ऑफिशियल लेटर विभाग से जारी होकर के नहीं आए, लेकिन बातें मीडिया सोशल मीडिया में इस तरह से चल रही हैं। आइए सुनते हैं। लिखा गया है यहां पर संवाद सहयोगी की तरफ से गाजीपुर में आयुष्मान भारत योजना का लाभ अब आंगनबाड़ी कार्यकर्ता को भी मिलेगा। इससे जनपद की 4127 आंगनबाड़ी कार्यकर्ता लाभान्वित होंगी। सरकार की इस घोषणा से आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं में खुशी है। इस योजना के लाभार्थियों को 5 लाख रुपए तक का निःशुल्क इलाज मिलता है। अभी तक इस योजना में आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और आशा कार्यकर्ता शामिल नहीं थी, लेकिन पिछले दिनों वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने संसद में जब बजट पेश किया तब उन्होंने इस योजना में आशा और आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को भी इसका लाभ देने का ऐलान किया। आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को कम मानदेय मिलता है, इस बात का भी अखबार में जिक्र किया गया, जिसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद कि उन्होंने इस बात को रखा, जिससे उनका परिवार चलाना ही जो है काफी कष्ट जो है कष्टकारी होता है। ऐसे में परिवार के किसी सदस्य की बीमारी पर उनका इलाज करना एक और बड़ी समस्या बन जाती है। सदर ब्लॉक के आंगनबाड़ी कार्यकर्ता तारा कुशवाहा, उन्होंने कहा इस योजना का लाभ देने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे जैसे सामान्य जो लोग हैं उनके बारे में उन्होंने सोचा। हम जैसे लोगों के लिए सबसे बड़ी समस्या इलाज के लिए पैसा जुटाना होता है, लेकिन अब इस योजना का लाभ मिलने से हमारे परिवार को काफी राहत मिलेगी। लेकिन अभी यह क्लियर नहीं है कि इस योजना का लाभ आंगनबाड़ी बहनों आपके पूरे परिवार के सदस्यों को मिलेगा, ये भी तो आपको ध्यान देना है। तो अभी जब लिखित रूप में कोई ऑर्डर नहीं है, ना केंद्र से ना राज्य से, तो अभी बस ये बातें चल रही हैं। ये मन के अपने वहम समझो या संभावनाएं समझो कि लोगों को लगता है सबको पूरे घर को लाभ मिल जाएगा, लेकिन वो समय तय करेगा कि पूरे परिवार को इस योजना से जोड़ा जाएगा या नहीं। और रही बात इलाज को लेकर, अस्पतालों में जब आप जाएंगी वहां लंबी लाइन, और इसके लिए जब आयुष्मान के लिए जब कड़ी मशक्कत करनी पड़ेगी तो आपको समझ में आएगा कि ये कोई बहुत बड़ी राहत की बात है या नहीं है। क्योंकि बहुत से हॉस्पिटलों का यही सुनने में आता है कि वो कार्ड को लगाते नहीं, जल्दी दिक्कत करते हैं। कई बहनों ने कहा ऑपरेशन बड़ा करना हो तो ये चीजें आती हैं, तो ये सब बातें हैं। अब इनमें जिनके यहाँ गंभीर रूप से कोई बीमार है या बहन ही है तो उनके इलाज के लिए तो उनको ये अच्छी बात है, लेकिन अगर आंकड़ा देखा जाए सभी बहनों में ये आंकड़ा, तो वो मुश्किल से 2-3% या 4-5% बहनें होंगी जिनको ये बहुत ज्यादा जरूरत होगी, नहीं तो काफी लोग हैं उसका इसका लाभ नहीं ले पाएंगे। और लाभ कोई अच्छी बात थोड़ी इसका लाभ लेना, क्योंकि बीमार होंगे तब लाभ लेंगे तो क्या फायदा, हम बीमार ही ना हो, सबसे बढ़िया बात तो यही है। तो कुल मिलाकर कहना यह है, अगर इसके बदले सरकार कुछ चार पैसे दिए होते तो हर कार्यकर्ता के वो काम में आते और वो हर किसी को लाभ मिलता। ये लाभ हर कार्यकर्ता को लाभ के तौर पर मैं नहीं देखता और ना बहुत सी बहनें देखती, क्योंकि वही नहीं देखती तो हम उनको कैसे देखें। अब बहुत सी बहनें कहती हैं हमारे किस काम का, ये चीजें ये चीजें हैं तो उनको समझो। समस्या इलाज के लिए पैसे का इंतजाम करना होता तो ये तो अब दूर हो गई काफी लोगों के अकॉर्डिंग। जैसे मैंने कहा कुछ परसेंटेज लोग होंगे जो इस बात से खुश होंगे। अब लिखा गया है पचोखर गांव की रहने वाली राजमती गुप्ता, इन्होंने कहा कि योजना का लाभ देने के लिए मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को प्रणाम करती हूं। उन्होंने इस योजना का लाभ देकर हमारे परिवार के ऊपर एक बहुत बड़ी कृपा कर दी। बताइए, अभी ये बात है ही नहीं ना लिख करके कहीं आई है ना अभी लिखित रूप में आदेशों में कि पूरे परिवार को इस योजना के तहत जोड़ देंगे या लाभ दे देंगे। मिल जाए संभवतः बहुत अच्छी बात है, आ, लेकिन अभी वक्त लगेगा ना चीजें लिखित रूप में आने के लिए। लिखा गया हम लोग बहुत परेशान होते थे जब हमारे परिवार में कोई बीमार होता था, जिस हिसाब से मानदेय है उस हिसाब से हम लोगों को परिवार चलाना ही काफी कष्टकारी है। तो फोकस आप लोगों का जब समझती हैं बहनें कि मानदेय ही कम है, परिवार का खर्चा चलाना मुश्किल है, तो बधाई इस चीज की भाई किस लिए, फिर तो सरकार को मानदेय पर विचार करना चाहिए। बहुत से स्टेटों को लेकर के मैंने जानकारियां कल दी हैं, कौन से स्टेट में क्या आलम है मानदेय का, तो वो सब देखो। अगर यही चीजें बहुत सी बहनें जो समझदार हैं उन्होंने कहा भी है कि अगर ये भी सरकार का जो कदम है अच्छी बात है, कुछ परसेंट लोग होंगे जिनको जरूरत होगी तो उनके लिए अच्छी बात, लेकिन सबके लिए कोई बढ़िया बजट तो नहीं रहा।
लाभकारी। तो अगर वो चार पैसे मानदेय में वृद्धि किए होते, जो कि 2018 के बाद से सरकार ने नहीं किया, काफी साल बीत गए हैं, तो अब अभी तक पैसा नहीं बढ़ा, तो उस पर ध्यान देना था। महंगाई बढ़ रही, पैसा नहीं बढ़ा, काम बढ़ रहा, तो इस तरह से काफी बहनों ने नाराजगियां भी व्यक्त की हैं। लेकिन वही चीजें हैं जो पॉजिटिव, जो सुखदाई चीजें होती हैं, स्टेटमेंट आते हैं, उनको खूब वायरल किया जाता है और जो बहनों की समस्याएं हों उनको अक्सर ही लोग कम उठाते हैं। लालमणि बहन है, चंदौली से आती हैं, उन्होंने अपने वहां से एक फोटो भेजी है। आइए कुछ फोटो आपको दिखाते हैं। इनके यहाँ पर आप देख सकते हैं बढ़िया सी कुर्सियां हैं बच्चों को बैठने के लिए, और बच्चों की भी अगर आप संख्या देखें तो अच्छे खासे प्राथमिक विद्यालय में इतने बच्चे ना आए जितना इनके आंगनबाड़ी सेंटर पर बच्चे दिखाई दे रहे हैं। अगर आप गिनने लग जाएं तो ये 30 बच्चों से भी ऊपर बच्चे ऐसे ही नजर आ रहे हैं, और बहुत से तो फोटो में दिख भी नहीं रहे हैं, साइड का पूरा क्रॉप है फोटो, तो आप समझ सकते हैं कितने ज्यादा बच्चे आए हैं। और ये बच्चे देखो, किसी भी चाहे आंगनबाड़ी सेंटर हो चाहे प्राथमिक विद्यालय हो, बच्चे तभी आते हैं जब वहां मेहनत होती है, अन्यथा फिर वो बच्चे हैं वो फिर नहीं आएंगे। और कभी-कभी टीचर महोदय जो है डंडे उठाते हैं और फिर वो अपना दिखाने लगते हैं, और फिर उसके बाद फिर बच्चों में डर बना रहता है। जो मेहनत करता है वो डंडी छड़ी नहीं उठाता। लेकिन ये चीज़ों में अभी बदलाव लंबे समय से काफ़ी लोग, बहुत से टीचर हैं जो कर रहे हैं, लेकिन अभी भी मैं कहीं-कहीं इन चीज़ों को देखता हूँ। सोशल मीडिया पर आए दिन ऐसे वीडियो भी मिल जाते हैं। मालती देवी हैं फिरोजाबाद से, हार्ट कुक्ड मील का बच्चे स्वाद चख रहे हैं, एक फोटो आई है। साथ ही साथ गुणवत्ता की तो बात ही ना की जाए, क्योंकि इसमें किसी का कोई दोष नहीं, प्रशासन विभाग को ध्यान देना है। सात आठ रुपये में जो है वो भी गुणवत्ता भरा भोजन संभव है ही नहीं, अब उसको लेकर के बात ही क्या करें। उमा बहन कानपुर देहात से, उन्होंने अपने वहां से एक ये फोटो भेजी है, बच्चों को पढ़ा रही हैं। और सुमन है कन्नौज से, उन्होंने भी अपने वहां से फोटो भेजी थी। मधु है फतेहपुर से, उन्होंने अपने वहां से एक सेल्फी बच्चों के साथ में लेकर के भेजी है। और ये सीता है आगरा से, उन्होंने अपने वहां से एक ये फोटो भेजी। साथ ही साथ ये सर्वेश कुमारी पीलीभीत से है, राशन वितरण का फोटो उन्होंने भेजा है। कौशल्या आजमगढ़ से, उन्होंने अपने वहां से एक फोटो भेजी है। और ऐसे ही बात करें गीता वर्मा, गीता मौर्य की, जो कि देवरिया से हैं, उनके वहां तहसील सभागार में ये मीटिंग वगैरह हुई तो वहां से एक फोटो आई है। साथ ही साथ यहाँ पर एक ये बहन है सुनीता देवी, और इन्होंने भी अपने वहां से एक फोटो भेजी है। और आज के इस वीडियो को हम यहीं तक रखते हैं। धन्यवाद।